हाई दोस्तो वेलकम टू इम 786 के सस्क्राइबर तो दोस्तो आज हम हीट के बारे में बात करने वाले हैं हीट is a form of energy कॉंसी energy kinetic energy और potential energy which is transferred from one system to another with a temperature difference ठीके दोस्तो एक हमारे पास क्या है एक heat एक energy है ठीके कॉंसी energy kinetic और potential ठीके उसको जब वो transfer होती है एक system से दूसरी system में तो जब transfer होती है जब उसका कोई temperature difference हो गर दुनों का temperature same है तो उसमें कोई energy का आदान प्रदान नहीं होगा तो there is no transfer between one system to another system like we have two box like this one box is in normal temperature and second one is in 100 degree celsius temperature so what I do here I put this box here now आप दिख सकते हो दोस्तो एक normal temperature और दूसरा box अब हमने यहां put किया 100 degree celsius वाला box temperature जो था हमारा 100 degree celsius temperature पर हमने box यहां पर put कर दिया मालीचर दोस्तो हमारा इसका temperature 25 degree celsius है ठीक है यह क्या करेगा जो इसके molecules गरम हो रखे है इस वाली box के highly highly जो इसके molecules वाइब्रेट हो रहे हैं ठीक है तो जब हमारा दोस्तो एक चीज़ और आपको उससे पहले एक चीज़ और समझाता हूं सोरी दोस्तो जो हमारी hot body होती है हमारी जो भी हमारी energy का transfer होता है वह हमेशा hot body से cold body के साथ को होता है ठीक है जो हमारी second वाला हमारी hot body है इसके compare में यह जदे hot है और यह normal temperature कहने काले cold temperature में ही है लग पल तो दोस्तो जब हमने इसको यहां पर पूट कर दिया इसके उपर तो क्या होगा molecules हमारी इसके normal temperature वाली box के भी वाइब्रेट होगे वाइब्रेट होने के बाद यह कुछ time के बाद यह इसके temperature के बरावर हो जाएगा ठीक है after then there is no transfer of energy there is no transfer of heat नो दोस्तो अब पीछे आजाते हैं तो दोस्तो मैंने यहां पीछे ही समझाया है there are three modes of heat transfer through which heat is transferred from hot temperature to lower temperature body ठीक है अभी मैंने आपको पीछे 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 पास पैन है उसमें मैंने थोड़ा सा पानी लिया अब मैं इसको गरम कर रहा हूं ठीक है अभी हमारे यहां पर आग बर्न हो रही है ठीक है यहां पर हमारी आग चल रही है तो उससी क् अब मैं बाता हुआ है तो हमीत पैन है ठीक है दोस्टो जब गरम होगा तो इसकी इनरजी इधर और को फ्लो करेगी देडर तो यह कंडेक्शन हो जाएगा ठीक है अब आउप duo तो हमारी जो पहले molecules है यह जो हमारी top वाले molecules है पानी की सबसे पहले फी गरम हो जाएगे lower वाले बाद में होगे तो उस तीज को convection ठीक है तो अब मैं बात करता हूं heat transfer rate ठीक है amount of heat transfer per unit time जब भी हम amount of heat को transfer करते है per unit time के हिसाब से तो हमारा होता है heat transfer rate ठीक है तो q हमारा joule per second से हम इसको ठीक करते है और joule per second को हम watt में भी लिख सकते हैं तो I hope you दोस्त आपको समझ में आगया होगा और if you like my video please give a like and if you have any problem so you can comment in the comment section thank you दोस्तो